हाव रुफिक्स सैंसिंग 10S सेलूलर नेट्रोक नोट अवलेबल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सेलूलर नेट्रोक नोट अवलेबल प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सेलूलर नेट्रोक यानि आपका मोबाइल नेट्रोक ठीक है अगर यहाँ पर अवलेबल नहीं है आपको नेट्रोक नहीं मिल पा रहा है तो कैसे आपको fix करना होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको complete solution बताने वाला हूँ जिसके true आप अपने cellular network not available problem को definitely fix कर पाओगे ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करें अगर आप online पैसा कमाना चाते हैं तो video description पर link मिल जाएगा किसे भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चले दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या है अगर आपका cellular network available नहीं है तो आप दोस्तों अपने sim card को check कर दीजिए यानि कि sim card को mobile से बाहर पर निकालना है mobile को restart करना है उसके बाद sim card को अंदर पर भर देना है insert करना है ठीक है और check करके देखे आपका problem solve हुआ है या नहीं हुआ है अगर solve हो जाते है ठीक है अगर नहीं हो रहा है एक बार flight mode को on करके देखे ठीक है flight mode on करके 30 second wait करे 30 second के बार flight mode को off कर दीजिए off करने के बाद दोस्तों आपका network आ चुका होगा चेक कर ले ठीक है अगर solve हो जाते है problem ठीक है अगर आपको आभी भी problem आ रहा है तो connections पर जाए mobile network को open करें और दोस्तों network mode को switch करके देखें ठीक है 4G, 3G, 2G के बीच में या फिर आप network operator में जाके network को manually या फिर automatically इस बटन को on off करके use कर सकते हैं अगर आप इसको off करते हैं तो manual network आपको डिख जाएगा आपकी area में कौन सा network available है जीओ का या फिर एटल का वह आप उसको use कर सकते हैं अगर आपका area लसी में तो area network ही use करें उसमें register किजिये अगर जीओ है तो जीओ में register किजिये जीओ सी में area पर रिजिटर नहीं हो सकते हैं तो यह चीओ आपको ध्यान पर रखना है और यहाँ पर आपका network setting एक बार reset जरू करना उसके लिए general management पर जाएए reset पर क्लिक किजिए और reset network setting पर जाके reset setting पर डबाके mobile password भर देना है और network setting को reset करना है तो इस तरहीं से दोस्तों आपका cellular network not available problem fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरहीं से आपको fix करना है by any chance अगर आपको अभी भी problem आते हैं तो wifi के मदद से software को update करके देखें अगर mobile के related कोई भी problem है तो वह software update करने के बाद fix हो जाएगा अगर आपके sim पे ही problem है तो आप customer care को contact करके बात कर सकते हैं आपके sim से नहीं कर पा रहा है दूसरे sim से कर दीजिए क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है sim deactivate हो जाते हैं ठीक है कई बार sim deactivate हो जाते हैं उसके वज़से cellular network नहीं आ पाते हैं तो आप अगर एटल सिम यूज़ कर रहा है 198 121 call कर सकते हैं अगर जीओ है 997 अगर दूसरा कोई है तो आप 198 पर कर सकते हैं या फिर आप गूगल पर जाकी वी चेक आउट कर सकते हैं और यह दोस्तों एक चीज़ दियान रखें आपके एटल सिम पर प्रॉब्लम आ रहा है तो एटल सिम दूसरे वाले लेके ही आपको कॉल करना है जीओ सिम पर प्र प्रेंस का जीओ सिम से आपको करके पूछिए मेरे इस नंबर पर प्रॉब्लम में किया हुआ है वह आपको कॉंप्ली डिटल्स बता देगा ठीक है लेकिन आपसे वह कुछ जानकरी पूछेगा कॉन्फरमेशन के लिए तो उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि एक्ट्व प्रोचिं!